फूली फूली खस्ता आटे की आलू कचौड़ी। दोस्तों, ये बहुत बहुत आसान रेसिपी है और इतनी बरसात हो रही है कि इसमें ये बहुत भाती है तो आप एक बार ज़रूर बनाएँ। तो नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है ARCHANAHiddenrecipe में। तो चलिए शुरू करते हैं और बनाना बेहद आसान है। तो सबसे पहले मैं बैगन और टमाटर ले ली हूँ तो मैं इसका एक भरता बना दूँगी, चोखा। तो ये बिहारी स्टाइल बन रहा है दोस्तों तो आप इसको चटनी के साथ एंजॉय बिहार के लोग बहुत कम ही करते हैं तो आप चटनी के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। तो ये हम आलू और बैगन टमाटर का चोखा बना देंगे तो ये भी मात्र पाँच से दस मिनट में बनके तैयार हो जाएगी। आइए काट के एक थोड़ा सा एक चमचा सरसों का तेल डाले हैं और उसी में बैगन और ये टमाटर भुनने के लिए रख दिए हैं ताकि ये मतलब जले ना आसानी से भुने। ये बहुत अच्छे से भुन जाती है। आइए आधा पोट लहसुन लिए हैं छील के और चार से पाँच हरी मिर्च ले लेंगे। तो आप चाहे तो अदरक डाल सकते हैं, पर अदरक अलग से हम आ, मतलब कूट के डालेंगे तो इसका स्वाद बहुत बहुत अच्छा आएगा। इस तरह से ढक देंगे तो पाँच से सात मिनट में बहुत ही अच्छे से पक के देखिए सब पक गई है, पक के तैयार हो गई है। बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है और जलती भी नहीं है। तो इधर हम आलू का मतलब पेस्ट बना रहे हैं तो आलू उबली हुई है तो थोड़ा सा हींग डाल देंगे तो इससे जायका बढ़ जाएगा। ये जीरा है, कसूरी मेथी, अजवाइन मंगरेल और कुटी हुई धनिया और सौंफ ली हूँ। तो ये इसका, इसमें इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। तो ये मसाला आलू की कचौड़ी बन रही है दोस्तों। तो एक प्याज लिए हैं तो प्याज एक मीडियम साइज़ का प्याज है, हरी मिर्च ज़रूर डालें, इसमें एक जायका आता है। वैसे हम कुटी हुई लाल मिर्च भी डालेंगे। तो ये कुटा हुआ अदरक, इससे इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। तो एक बार इस तरीके से आप ज़रूर बनाइए। आइए बहुत बहुत स्वादिष्ट हो मतलब लगती है अभी बारिश के दिनों में। और एक चम्मच ये अदरक, लहसुन और जीरा गोलकी का पेस्ट डाल दिए हैं। और साथ में रेगुलर मसाला जो है हल्दी, धनिया और देगी मिर्च डाल के अच्छे से भून लेंगे। तो इसमें थोड़ा सा गरम मसाला भी बहुत ज़्यादा नहीं, हाफ चमचा डालेंगे तो इससे इसका टेस्ट बहुत बहुत अच्छा आएगा। तो ये मसाला भून जाती है तो भून मतलब भून ही गई है तो नमक डाल देंगे। तो टेस्ट के अकॉर्डिंग तो चूँकि कुछ भी भरने वाला चीज़ में नमक थोड़ा सा हल्का ज़्यादा डालेंगे। तो इसमें हम आलू डाल रहे हैं। तो आज दोस्तों बहुत बारिश हो रही है तो आज मैं नहीं बना रही हूँ, हस्बैंड बना रहे हैं। तो इस तरह से मैं वीडियो शूट कर रही हूँ। तो ये हाफ के जी के लमसम आलू है, आलू एक के जी वाले थे तो तीन आलू हम चोखा के लिए रख दिए हैं, अलग से बनाएँगे। तो इस तरह से देखिए भून गई है। तो ये, तो ये अमचूर है तो इसमें थोड़ा सा अमचूर डाल देंगे ना तो टेस्ट बहुत अच्छा लगेगा। या नींबू का रस भी आप भून जाएगी तो डालेंगे तो टेस्ट बहुत मतलब चटपटा टेस्ट आता है।
तो आज मंडे का दिन है दोस्तों, आज छुट्टी भी है तो आ, ये आलू वाला कचौड़ी और चोखा बनेगा, आलू बैंगन टमाटर का। तो इस तरह से अब चोखा का तैयारी है। तो इसमें भी जीरा, अजवाइन और कसूरी मेथी और सौंफ थोड़ा सा लिए हैं तो डालेंगे। और इसमें मंगरेला भी डाल सकते हैं, पर बेटा को पसंद नहीं, इसलिए हम नहीं डाले हैं। और कुटी हुई अदरक और बैगन और टमाटर उबालते समय इसमें एक प्याज भी डाल देंगे हरी मिर्च कटी हुई। तो इसमें जायका देखिए हरा मिर्च से तीता नहीं होता है, एक जायका बढ़ता है। और ये हींग डालेंगे, हींग मतलब डालें तो थोड़ा सा इसका एक हाजमे के लिए ठीक है, स्वाद भी अच्छा आता है। तो तीन आलू था तो मीडियम साइज़ का तीन आलू इसमें डाल के हम मतलब भून रहे हैं। तो आलू अच्छे से भून जाएगी तो ही हम बैगन टमाटर इसमें ऐड करेंगे। तो वो उसको अच्छे से कूच लेंगे पहले, ये आलू अच्छे से भून लेंगे। तो देखिए ये बैगन टमाटर ये लहसुन जो है तो इसमें बहुत अच्छा स्वाद लगेगा। गैस में पकाने से सोंधी सोंधी तो लगती है, पर गैस ना ख़राब मतलब मुंह बंद हो जाता है गैस का। तो इस तरह से ही आज हम बना दिए हैं। और थोड़ा सा गैस का भुना हुआ बेटा को पसंद नहीं है, दो चमचा पानी डाल दिए हैं दोस्तों इस तरीके से। और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे, नमक बहुत ज़्यादा नहीं, टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालेंगे। तो वन एंड हाफ चम्मच नमक डाल दिए हैं। तो ये भून के देखिए बहुत ही अच्छे से भून जाएगी। तो एक से दो इसी समय आप हल्का सा हल्दी और देगी मिर्च डाल दें ताकि कलर बहुत ही अच्छा आ जाएगा इसमें। तो ये भी बन गई है। तो देखिए बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाती है। आप फटाफट ये आटा लगा लिए। तो ये गेहूं का ही आटा है दोस्तों, मेरे घर पे मैदा नहीं चलता है। तो उसी में मतलब अजवाइन, मंगरेल और कसूरी मेथी और एक से डेढ़ चमचा घी डाल के आटा को मिला लिए हैं। तो आपको पता ही है कि आटा में ज़्यादा मोयन नहीं पड़ता है, आटा ज़्यादा मोयन को बर्दाश्त नहीं करता है। मतलब बहुत ज़्यादा जैसे मैदा में होता है कि फटता नहीं, इसमें बहुत ज़्यादा खस्ता हो जाती है। इस तरह से सारे मतलब भर लेंगे, ये मतलब हाथ से ही फैला लेंगे। ज़्यादा कचौड़ी है तो इसको बेलने की ज़रूरत नहीं है। ठंडा हो गया है, आलू को फैला के हम इस तरह से रख दिए हैं। और सारे कचौड़ी को पहले छः से सात भर लेंगे और उसके बाद सब तेल में छोड़ेंगे। और ये ठंडा भी हो जाएगा, आप इसको सफ़र में भी ले जा सकते हैं, तो सफ़र के लिए भी बहुत ही अच्छा है। और मतलब ख़राब नहीं होती है, ठंडा होने के बाद भी ये सॉफ्ट बनी रहती है। तो हमारी तरफ देखिए अब एक नज़दीक से हम आपको मेड़ के दिखा रहे हैं। तो अच्छे से फीलिंग दबा के भरना है ताकि खाने में अच्छा लगे। और इसको अच्छे से मुँह को दबा देना है या गोल गोल घुमा के इसको हथेलियों से चपटा कर लेना है। तो ये फटती नहीं है, बहुत ज़ोर नहीं लगाना है, अंदाजे से मतलब देना है। तो आटा को रेस्ट करा दीजिएगा दस से पंद्रह मिनट। अगर आपको रेस्ट कराने का समय नहीं है तो आप गुनगुना पानी से आटा सान देंगे तो तुरंत सॉफ्ट हो जाएगा। तो देखिए हस्बैंड को दिए हैं डालने के लिए तो देखिए कैसे साइड से डाल दे रहे हैं डर डर के। आज मेरा मतलब हम ठीक नहीं है दोस्तों तो इस तरह से बाकी सारा प्रिपरेशन तो हम ही किए हैं। सिर्फ़ इनको थोड़ा सा हाँ देखिए सब अच्छे से पड़ गया है तो अच्छे से ऑयल डाल देंगे ना तो ये फटाफट बन जाएगी। और इसको बहुत ज़्यादा तेज़ करके आप बिल्कुल भी ना मतलब सीम टू मीडियम तो ये बहुत ही अच्छे से बनेगी। और इस तरह से सारे कचौड़ी ना फटे फटे बनेंगे। तो यहाँ ना दोस्तों इतना बारिश साइक्लोन जैसा हो गया है ना, देखिए कितना खस्ता बन के तैयार हुआ है। और लाइन का भी उतना ही गड़बड़ी हो गया है दो तीन दिन से लाइन नहीं, लगातार पानी लगातार पानी हो रही है। ये बहुत अच्छे से तो दो से तीन बैच में बन के तैयार हो गई थी दोस्तों। तो कुछ मेहमान हमारे घर आए हैं तो सुबह सुबह के नाश्ता में मतलब दस मतलब नाश्ता या खाना जो भी समझ लीजिए बना, यही बना दिए हैं। बहुत मौसम ठंडा है तो आइए बहुत खस्ता ही बनी है। तो इस तरह से अपने व्यूअर के लिए सबसे पहले अपने व्यूअर के लिए परोस देंगे। सबको हरी मिर्च का भी डिमांड था कि हरी मिर्च फ्राई कर करके भी उन लोगों को खाना है तो साथ में खीर लगा दिए हैं, ठाकुर जी का भोग लगता है। और देखिए बैगन का चोखा देखिए कितना अच्छा बन के तैयार हुआ है। तो ये थोड़ा सा हल्दी और हल्का सा देगी मिर्च डाल देंगे ना एक चुटकी तो ये इसका कलर बहुत सुंदर हो जाता है। तो बेटा को फीका देखने में जो सामान लगता है वो नहीं खा पाता है। और ये कंदा का चोखा है, ये ओल का चोखा ख़त्म हो गया था तो ये कंदा का चोखा है। इसकी रेसिपी मैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूँगी। और ये आम का अचार है और यहाँ पर मिर्ची का भी अचार, भरुआ मिर्ची का अचार। तो कहीं से भी आप कनेक्ट कर पाते हैं तो एक लाइक कीजिएगा, वीडियो पर नया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। और देखिए कितना दम अभी गर्मा गर्म कचौड़ी है, भाप निकल रही है और कितना अच्छे से फीलिंग है और कितना सॉफ्ट और मॉइस्ट बन के तैयार हुआ है। तो सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा, वीडियो कहीं से भी अच्छी लगी हो तो एक लाइक कीजिएगा, नया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अपना फीडबैक दीजिए दोस्तों, कैसा लगा ये, कहाँ से आप अपनी वीडियो देख रहे हैं। Thank you for watching.